आदाब आज कुक्टैन में हम आपके लिए बनाएंगे दही पोहा यह बहुत ही सिंपल रेसिपी है साथ ही इसको खाने से हमारे पेट में ठंड़क भी मिलती है अगर आपको हमारी रेसिप कसना आए तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारा चैनल कुक्टैन को ज काल दिया है थोड़ी हरी मिर्च लिए है इसको हमने बारी काल लिया है एक छोटा प्याज लिया है इसको भी हमने बारी काल लिया है और चोप के लिए हमने करी पता लिया है एक टीस्पून वेजिटेबल ओयल लेंगे एक टीस्पून जीरा एक टीस्पून राई के दाने और एक पिंच हम नमक लेंगे, सबसे पहले हम दही के अंदर पोह को डाल देंगे, पोह हमने डाल दिया आए, इसको हम मिक्स कर देंगे, पोह को हमने मिक्स कर दिया है, अब यह हम इसमें प्याज, थोड़े टमाटो, और हरी मिर्चिन डाल देंगे, और थोड़ा नमक भी डाल देंगे, करीब हमने नमक एक चुटकी ही लिया है, अब अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे, थोड़ा सूखा पोदीना भी डाल देंगे, हम आपको बताना भूल गए थे, और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, एक पैन में हम थोड़ा ओईल डाल देंगे, और इसको गर्म करेंगे, हम तड़के के लिए, तेल गर्म हो चुका है, इसमें हम राई के दाने, और जीरा डाल के, पड़ी पता डाल देंगे, अब इस चौक को हम दही पोहे पे सर्व कर देंगे, थोड़े अपड़ से डाल देंगे इसको, चौक हमने लगा दिया है, दीजिए, आपके लिए, कड़ पोहा बनके तयारे, यह हमारे, पेट को बहुत ही ठंड़क देता है, आप जरूर ट्राइ कीजिए, और बहुत ही ज कमेंस भी दीजिए, अलाजिस